राजस्थान, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश सहित उत्तर भारत के राज्यों में अगले 24 घंटों में मौसम ले सकता है करवट। किन जिलों पर बन सकता है नया डब्ल्यूडी का प्रभाव और जिलों में हो सकती है भारी बारिश। नमस्कार किसान भाइयों, krishichaupal के मौसम समाचार के इस वीडियो में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आने वाले 24 घंटों में मौसम का ताज़ा पूर्वानुमान आपको बताएंगे इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को अंत तक पूरा देखें और वीडियो को लाइक और शेयर करके हमारा मनोबल ज़रूर बढ़ाएं। बहुत से किसान भाई कमेंट करके अपने ज़िले के मौसम की ताज़ा जानकारी पूछ रहे हैं। आपके ज़िले के मौसम की ताज़ा जानकारी के लिए आप अपने ज़िले का नाम हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आप पहली बार हमारा वीडियो देख रहे हैं तो लाल रंग का बटन दबाकर चैनल को subscribe कर लें और पास के घंटे के निशान को भी दबा लें। अगले 24 घंटों के दौरान मौसम में हल्का बदलाव देखने को मिल सकता है, क्योंकि उत्तरी भारत के कई राज्यों में राजस्थान, पंजाब और हरियाणा में आज रात को हल्के से मध्यम बारिश होने की संभावना है, लेकिन कल सुबह से अगले 12 घंटे के दौरान आसमान में हल्के बादल देखे जा सकते हैं, लेकिन बारिश होने की संभावना बहुत कम है। वहीं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और दिल्ली में आज रात को मौसम साफ रहने की संभावना ज़्यादा है तथा कल सुबह 8 बजे से लेकर शाम को 5 बजे तक मौसम सक्रिय रहने के चलते कहीं-कहीं बारिश होने की संभावना है। आज रात को राजस्थान के उत्तरी जिलों डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, बारां, भीलवाड़ा और उदयपुर में डब्ल्यूडी का प्रभाव ज़्यादा रहने के कारण इन जिलों में अच्छी बारिश हो सकती है। इसके अलावा दक्षिणी और पश्चिमी जिलों में कहीं-कहीं छुटपुट बारिश देखने को मिल सकती है, लेकिन इसके बाद अगले 12 घंटों के दौरान राजस्थान के ज़्यादातर जिलों में मौसम साफ रहने की संभावना है। हरियाणा के महेंद्रगढ़, भिवानी, रोहतक, झज्जर और रेवाड़ी में भी आज रात को तेज हवा के साथ हल्के से मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है तथा इसके बाद अगले 12 घंटे के दौरान हरियाणा के पूर्वी जिले करनाल, पानीपत और सोनीपत में तेज हवा चलने की संभावना है और ज़्यादातर जिलों में मौसम साफ रहने की उम्मीद है। पंजाब के दक्षिणी जिलों में मानसा, संगरूर, बरनाला और बठिंडा में भी आज रात को छिटपुट बारिश देखी जा सकती है। वहीं अगले 12 घंटे के दौरान दक्षिणी और पूर्वी जिलों में तेज हवा चलने और हल्के बादलों के साथ धुंध का प्रकोप ज़्यादा रहने की संभावना है। उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के ज़्यादातर जिलों में आज रात को बारिश होने की संभावना कम है, लेकिन इसके बाद अगले 12 घंटे के दौरान उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और दिल्ली में मौसमी गतिविधियां तेज होने की संभावना है तथा डब्ल्यूडी का प्रभाव इन राज्यों पर अगले 12 घंटे के दौरान ज़्यादा रहने के कारण मध्यम तेज बारिश होने की संभावना है। आज की जानकारी में बस इतना ही। जल्द ही मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ। तब तक देखते रहें the Krishi Chaupal. जय हिंद, जय किसान।